बच्चों, आज मैं आपको पत्र लेखन के बारे में बताऊंगी। तो पत्र लिखना तो आप सब जानते हैं ना। पत्र दो कारणों से लिखा जाता है। पहला, हम पत्र उन्हें लिखते हैं जिनसे हमारा कोई निजी संबंध ना हो। व्यवसाय से संबंधी प्रधानाचार्य को प्रार्थना पत्र, आवेदन पत्र, सरकारी विभागों को लिखे गए पत्र, संपादक के नाम पत्र आदि औपचारिक पत्र कहलाते हैं। दूसरा पत्र उन लोगों को लिखा जाता है जिनसे हमारा व्यक्तिगत संबंध रहता है। अनौपचारिक पत्र अपने परिवार के लोगों को, जैसे माता पिता, भाई बहन, सगे संबंधी और मित्रों को उनका हालचाल पूछने, निमंत्रण देने और सूचना आदि देने के लिए लिखे जाते हैं। पत्र के दो मुख्यतः रूप हैं। पहला पहला जो है वो है औपचारिक पत्र, जिसे हम इंग्लिश में फॉर्मल लेटर कहते हैं। दूसरा अनौपचारिक पत्र, जिसे हम इंग्लिश में इनफॉर्मल लेटर कहते हैं। आइए इन्हें लिखने का तरीका सीखें। सबसे पहले हम औपचारिक पत्र के बारे में जानेंगे। अपने मोहल्ले की सफाई के लिए नगर के स्वास्थ्य अधिकारी को पत्र लिखिए। सेवा में स्वास्थ्य अधिकारी महोदय, नगर निगम क ख जिला जम्मू व कश्मीर। विषय मोहल्ले की सफाई के लिए निवेदन। महोदय, मैं आपका ध्यान मोहल्ला च श ज वार्ड नंबर की ओर दिलाना चाहती हूँ। यहाँ गलियों एवं नालियों की सफाई बिल्कुल नहीं हो रही है। सफाई कर्मचारी आता तो है, लेकिन वह सफाई की अपेक्षा इधर उधर बैठकर गप्पे ही हाँकता रहता है। कभी कभी एक दो बार झाड़ू लगाकर घर की ओर चल देता है, जिससे कूड़ा कचरा, नालियों का गंदा पानी जगह जगह एकत्रित होना आरंभ हो गया है। प्रातः की ताज़ी हवा के स्थान पर प्रायः गंदी बदबू ही आती है। इससे हमारे मोहल्ले में मक्खी मच्छर भी बहुत बढ़ गया है। कोरोना के साथ साथ अन्य बीमारियों के फैलने का खतरा बढ़ गया है। हमने सफाई कर्मचारी को कई बार समझाया भी, परंतु वह अपनी मनमानी करता है।
अतः इन सब बातों को देखते हुए आपसे प्रार्थना है कि यहाँ आकर स्वयं निरीक्षण करें और हमारी गली की सफाई की उचित व्यवस्था करें। धन्यवाद। भवदीय मोहल्ला, वार्ड नंबर, दिनांक, दूरभाष नंबर। तो आज हमने औपचारिक पत्र कैसे लिखते हैं उसके बारे में समझा। इस पत्र में ध्यान देने वाली बात इसमें ये है कि इस पत्र में जो है पत्र पाने वाला यहाँ का, जो पत्र पाने वाले का हम यहाँ पे क्या लिखते हैं, पता लिखते, लिखा जाता है। उसके बाद हम यहाँ पे विषय हमने यहाँ पे अवश्य लिखना है। उसके बाद संबोधन सम, समान सूचक लिखा जाता है। औपचारिक पत्रों में नमस्कार, प्रणाम आदि अभिवादन नहीं लिखे जाते हैं। जो औपचारिक पत्र होते हैं उस पे हम ये नमस्कार, प्रणाम आदि नहीं लिखते हैं। इसके बाद हम उन्हें जो संदेश हमने देना होता है हम वो लिखते हैं। उसके बाद हम धन्यवाद करके यहाँ पे अपना नाम, दिनांक, मोहल्ला, वार्ड नंबर, दिनांक, दूरभाष नंबर ये सब लिखकर पत्र को समाप्त करते हैं।